Now, scene 3, a large cave. Scene 3 में एक बड़ी सी कुफा है. The bandits and Hainsang are inside the large cave. Hainsang looks about him in wonder. A few of the bandits are holding their nose in disgust at the smell. अब यहां पर क्या होता है? जहां पर सब लोग पहुंच आते हैं, पहुंचते हैं. टाको और बेंडिट 1 और बेंडिट 2 और वेंग सांग है, वो सब एक गुफा पर पहुंच रहे हैं. वो कौन सी गुफा थी? जिससे जेकाल यूज करते थे. वेंग सांग उस गुफा को बड़े आश्चारे से देख रहा हैं और कुछ जो है डाको ने अपनी नाग को बंद किये हुए है ताकि जो गंदी स्मेल है वो उन्हें ना लगे क्योंकि जो स्मेल है वो काफी गंदी ह जिस वज़े से अपनी उन्होंने नाग पकड़ी हुई है ओके बंदिट लीडर है ना थिस इस देख बुद्धिस्ट के आई वोस चेलिंग यू अब यह बोल रहे हैं कि यह एक बुद्धिस्ट गुफा है जिसके बारे में मैंने तुम हैं बताया था या तुम बुद्ध जो हैं बुद्धि की पवीतर आत्मा को फील नहीं कर सकते हो वो बोल रहे हैं ठीक है तो हैंग संग बोलते हैं एक्साइटेड ये सिस आइकें हां कहते हैं हां मुझे फील हो रहा है मैं कर सकता हूँ बंदिट लीडर विंकिक एथिस गैंग और जो बंदिट लीडर है अप की दिवार पर जो है बुद्धि की परचाई यानी टाइम टो टाइम दिखाई में दिखती रहती हैं ठीक है वेंग संग पोलते हैं हाँ काइंड आफ यू तो बंदरफुल के अना तो ओह इफ ओनली आइकुट बी लग्की एनफ तो सी देशिदो अफ यू फॉर ब्रिंग में हीर आई विल सिट डाउन और प्रे इन दिस होली एटमोस्विया अब वेंग संगे वो कहते हैं कि तुम मुझे इतनी अच्छी और आश्चारी जनग गुफा में कैसे लिहाए हूं मैं बहुत ही लखी हो जाऊंगा यदि मैं बुद्ध की परचाई देख सकू तुम मु कि लिटल और स्माइल एट इच अदर सून दे स्टॉप होल्डिंग दियर नोस और लुक एबाउट तेम इन सप्राइज अप्ट विंग संग अपने पैरो को क्रॉस करके यानि की आलती पालती मार कर बैठ जाते हैं और जैसे ही प्रातना करने की मुद्रा में बैठते हैं और उचारन करना शिरू कर देते हैं अपने मंतर का बैठ बैठ वहां से दूड चले जाते और दूड जाकर जो है एक दूसरे को देखकर स्माइल करते हैं यानि कि हसते हैं जो उन्होंने अपने नाग पकड़ीवी थी उसे वो छोड़ देते हैं और आश्चारी से वहां प बाद ने कि उल्ड़ मेग्स विर्ट अइगान।